बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पर। तो मैं आज अपने चैनल के माध्यम से prem vivah योग के बारे में आप लोगों को पूरी जानकारी देने जा रहा हूं। prem vivah योग के बारे में ये बड़ा दिलचस्प तथ्य है। prem vivah में क्या अड़चन आती है और क्यों आती है, इसके बारे में हम आप लोगों को बताएंगे। prem vivah के बारे में हर किसी को उत्सुकता रहती है। prem vivah के लिए क्या योग होने चाहिए और कैसे होगा prem vivah, तो इस वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को Subscribe करके घंटी की बटन दबा लेना और इस वीडियो को एक लाइक एक कमेंट जरूर करना। prem vivah हमेशा से ही लोगों की उत्सुकता का विषय रहा है। इसका नाम सुनकर ही अविवाहित लड़का लड़की के मन में अनेक ख्याल घूमने लगते हैं। शादी के उम्र तक पहुंचा इंसान इसके बारे में सोचता है। कहते हैं प्यार मोहब्बत की कोई उम्र नहीं होती और ये सच भी है। आज वक्त बदल गया है। विचारों की स्वतंत्रता ने इंसान को काफ़ी आगे पहुंचा दिया है। आज के दौर पर अधिकतर लोग अपना जीवन साथी खुद चुनना पसंद करते हैं। वैसे एक अलग बात हो चुकी है कि सफल वैवाहिक जीवन के लिए शादी चाहे Love marriage हो या अरेंज मैरिज, इसका ज़्यादा प्रभाव नहीं रहता है। न ही शादी की प्रामाणिकता को लव या अरेंज के माध्यम से जाना जा सकता है। दोनों ही बराबर के स्तर पे हैं, लेकिन फिर भी आज हर इंसान चाहता है कि वो किसी को अपना जीवन साथी बनाने से पहले उसे अच्छे से जान पहचान ले। आखिर सवाल पूरी जिंदगी साथ रहने का जो होता है। तो अब हम आप लोगों को बताएंगे prem vivah के बारे में एक अचूक उपाय। हमारे भारतीय समाज में prem vivah को उतनी स्वतंत्रता के साथ लोग स्वीकार नहीं कर पाते। आज पढ़े लिखे लोगों की बात करें तो वक्त के साथ बदलती सोच वाले लोगों में माने जाते हैं। ऐसे लोगों के लिए prem vivah अब कोई मुद्दा नहीं रहा है। लेकिन आज भी बहुत से मध्यम वर्ग के परिवार में माँ बाप अपने बेटा बेटी के लिए खुद ही उसका जीवन साथी देखते हैं। शादी बनाने के लिए जन्म कुंडली इत्यादि सब देखा जाता है, पर इन सबके बावजूद भी कहीं न कहीं लड़का लड़की के मन में हजार सवाल घूमते हैं। ऐसे में बहुत से वो भी होते हैं जो अपने prem vivah की सफलता के लिए दुआएं कर रहे होते हैं। तो अगर आप भी उनमें से हो और जो ये सोचते हैं कि आखिर क्या उपाय किया जाए कि उनकी Love marriage कामयाब हो जाए, तो चलिए इस मुद्दे पर हम आपको कुछ उपाय बताते हैं जिन्हें करने से आपको इसमें सफलता जरूर मिलेगी। आप अपने प्रेमी को लेकर मन में सही विचार रखते हुए ओम लक्ष्मी नारायणाय नमः मंत्र का जाप करें। जाप शुरू करने से पहले भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की मूर्ति या फिर उनकी फोटो अपने सामने रख लें और जाप के लिए स्फटिक माला का प्रयोग करें। साथ ही ध्यान रखें, शुक्ल पक्ष के गुरुवार को इस मंत्र का जाप शुरू करें। ऐसा करने से आप उस इंसान को अपनी ओर आकर्षित कर पाएंगे जिनके साथ आप prem vivah करना चाहते हैं। एक दूसरा मंत्र भी है जिसका जाप शुरू करने से पहले अपने प्रेमी या प्रेमिका का ध्यान मन में रखते हुए भगवान कृष्ण की आराधना करते हुए इस मंत्र का जाप शुरू करें, जो कि इस प्रकार है। केशवी केशवाराध्या किशोरी केशवस्तुता रुद्र रूपा रुद्र मूर्ति रुद्राणी रुद्र देवता। ऐसा करने से prem vivah में सफलता मिलती है। हर शुक्रवार के दिन आप राधा कृष्ण की प्रतिमा के सामने बैठकर ऊपर बताए गए मंत्र का 108 बार जाप करें। तीन महीने तक ऐसा करने पर आपको इसका असर दिखने लगेगा। वह prem vivah में आने वाली तमाम परेशानियां दूर होने लगेंगी। हम सभी ने ये अवश्य ही देखा है कि जो लोग prem vivah की मनोकामना रखते हैं, हर यथासंभव कोशिश करते हैं कि उनके परिवार वाले मान जाएं या फिर कुंडली में बने खराब योग को किसी प्रकार ठीक किया जा सके। ऊपर हमने आपको कुछ मंत्र भी बताए जिनकी मदद से prem vivah में सफल होते हैं। इन सबके अलावा भी अक्सर प्रेमी प्रेमिका को कई बार हस्तरेखा विद्या का सहारा लेते देखा गया है। हम आपको बता दें कि वैसे तो इंसान की हथेली पर बहुत सी ही ऐसी रेखाएं नजर आती हैं, पर विवाह रेखा सबसे छोटी उंगली, जिसको आप लिटिल फिंगर कहते हैं, उसके नीचे वाले भाग में आड़ी स्थिति में होती है। छोटी उंगली के नीचे भाग को बुध पर्वत कहते हैं। वैसे आपकी हथेली में एक से ज़्यादा विवाह रेखा भी हो सकती है और अगर विवाह रेखा स्पष्ट व ललिम लिए हुए दिख रही है तो उस व्यक्ति का वैवाहिक जीवन अत्यंत सुखमय होता है। आप हाथ की रेखाओं का ज्ञान रखने वाले किसी एक्सपर्ट से भी मिलकर इस मुद्दे को अच्छी तरह से आप समझ सकते हैं। इसके अलावा आखिर कैसे जन्म कुंडली के मदद से आप जानते हैं कि prem vivah का योग बन रहा है या नहीं, तो बता दें कि आपकी कुंडली का पंचम एवं सप्तम भाव prem vivah में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। पंचमेश एवं सप्तमेश की युति का पंचम या सप्तम भाव में होना या फिर दोनों का राशि परिवर्तन करना prem vivah की संभावना दर्शाता है। इसी तरह लग्नेश एवं सप्तमेश का स्थान बदलना भी prem vivah का कारण होता है। आपकी कुंडली अगर ये दिखाती है कि आपका लग्न में लग्नेश व चंद्रमा है तो यही आपका prem vivah होगा। अगर सप्तमेश में अगर सप्तम में सप्तमेश व चंद्रमा होता है तो भी prem vivah हो सकता है। आप prem vivah की सफलता के लिए आप कुछ अन्य उपाय भी कर सकते हैं, जैसे कि शुक्रदेव की पूजा करना न भूलें। साथ ही पंचमेश एवं सप्तमेश की भी पूजा करते हुए आप एक पंचमेश रत्न जरूर धारण कर लें।
अगर कहीं आप भी prem vivah की सफलता को लेकर असमंजस में फंसे हैं तो यकीनन ऊपर बताए गए मंत्रों की मदद से आपको समाधान मिलेगा और आप अपने प्रेमी के साथ एक सुनहरी जिंदगी जीने के सपने को साकार कर सकेंगे। जी हाँ, एक एक ऐसी जिंदगी, वो एहसास होता है जिसे प्रेमी प्रेमिका हर दिन जीते हैं, तो उसे उम्मीद और prem vivah के मार्ग में आने वाली बाधाओं को दूर कर आप प्रेमी के साथ ही खुशी भरा जीवन व्यतीत कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको किसी और प्रकार की सहायता इस विषय पर चाहिए तो आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी है, आप वहां से हमें संपर्क कर सकते हैं, हम आपको पूरी सहायता करेंगे। और इसमें बहुत सारे ऐसे भी उपाय होते हैं, तांत्रिक उपाय भी होते हैं, जिसके माध्यम से आपका prem vivah हो भी जाता है और सफल भी हो जाता है। अक्सर देखा गया है कि prem vivah जो मिडिल कास्ट के prem vivah होते हैं वो तो लगभग लगभग सफल हो जाते हैं, लेकिन जो बहुत हाई क्लास के prem vivah होते हैं वो सफल होते नहीं देखे गए हैं, उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत आती ही है। और हाई क्लास में आज के दौर में सिर्फ prem vivah ही चलता है, अरेंज मैरिज तो होता ही नहीं है। तो दोस्तों, यदि किसी प्रकार की सहायता चाहिएगा तो आप ज़रूर संपर्क करना, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। हम आपको और भी उपाय बताएंगे जिससे कि आपका prem vivah सफल हो सके और prem vivah हो सके। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। यदि वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक, एक कमेंट करना। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को Subscribe करके घंटी की बटन दबा लेना ताकि हमारा सभी वीडियो आपको मिले, आप उससे लाभ ले सकें। धन्यवाद। जय मां भद्रकाली।